कि महात्मा गांधी के किस जीवनी लेखक ने लिखा था कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन में एक युग का नाम बन गया है? महात्मा गांधी के किस अमेरिकी जीवनी लेखक ने लिखा था कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन में एक युग का नाम बन गया है? Joseph Lelyveld, Joseph Dock, Eric Foner या लुइस फिशर? बताएं दोस्तों। तो दोस्तों आप हम इसमें अगर गेस भी करते तब भी हमें लुइस फिशर ही समझ में आता है, क्योंकि गांधी से जुड़ा लुइस फिशर ही था, उसको फॉलो करते थे। रस्किन बॉन्ड हुआ, लुइस फिशर हुआ, टॉलस्टॉय हुआ, गांधी जी के प्रिय थे और इनकी किताबों को फॉलो करते थे। तो लुइस फिशर इसका आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसे अपना राजनीतिक गुरु माना था? बाल गंगाधर तिलक, दादाभाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले या फिर बी आर अंबेडकर? तो सबको पता है दोस्तों महात्मा गांधी के गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। बाल गंगाधर तिलक आपको पता ही है। दादाभाई नौरोजी प्रथम पारसी अध्यक्ष कांग्रेस के, और इनकी एक किताब है poverty and British rule in India, जिसमें इन्होंने वेल ड्रेन का एक थ्योरी दिया था। भीमराव अंबेडकर, पूना पैक्ट, गांधी जी, ये सब आपको दिमाग में होना चाहिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महात्मा गांधी किस वर्ष कांग्रेस के अध्यक्ष बने? तो सबको पता है दोस्तों 1924 में बने थे बेलगांव में। रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, रंग भेद के कारण महात्मा गांधी को किस वर्ष दक्षिण अफ्रीका के पीटर मारिट्सबर्ग रेलवे स्टेशन में प्रथम श्रेणी के रेल डिब्बे से सामान सहित बाहर फेंक दिया गया था? बताएं दोस्तों। अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ नब्बे, बानवे या तिरानवे, किस वर्ष? तो दोस्तों अभी पता है कि अठारह सौ तिरानवे में गांधी जी दक्षिण अफ्रीका गए थे, तो उसी समय वही जा रहे थे, तभी उनको वापस ट्रेन से बाहर फेंक दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि महात्मा गांधी द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कितने अधिवेशनों को सभापतित्व किया गया? मतलब महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय कांग्रेस के कितनी बार अध्यक्ष बने? तो मैंने बताया दोस्तों कि केवल वो एक ही बार अध्यक्ष बने थे 1924 में बेलगांव अधिवेशन में। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा गांधीवाद दर्शन का हिस्सा नहीं है? व्यवसाय, ब्रह्मचर्य, सत्याग्रह। तो दोस्तों सत्याग्रह आपको पता है, नमक सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन, अहिंसा भी उनका था। और दोस्तों ब्रह्मचर्य तो था, <clears throat> ब्रह्मचर्य था, लेकिन व्यवसाय वो नहीं करना चाहते थे। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये नहीं था तो दोस्तों ये हमारा आंसर हो जाएगा, बाकी तो तीनों था। नेक्स्ट है 1917 का सत्याग्रह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ा विद्रोह था। तो कौन सत्याग्रह था दोस्तों? चंपारण 1917 का आंदोलन था, जिसमें नील तीन कटिया वाले मतलब अर्थात नील की खेती से हमारे भारतीय किसान परेशान हो गए थे, क्योंकि जिस खेत में नील बोया जाता था वहाँ पे और कोई फसल नहीं उगता था और जिससे अकाल पड़ने का भी चांस हो गया था। और सबसे बड़ा दिक्कत ये था कि उन्हें लगान बहुत देना पड़ता था, यानी तीन बटा बीस, मतलब एक बीघा में केवल तीन परसेंट ही रखेंगे, बीस परसेंट किसको भारत ब्रिटिश सरकार ले जाती थी। इस सब का मामला जुड़ा हुआ था, इसलिए चंपारण आंदोलन हुआ। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना कब की थी? मार्च 1918, मार्च अप्रैल 1921, और दिसंबर 1920 या फिर फरवरी 1919। बताएं दोस्तों। तो फरवरी 1919 महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना 1919 में की और 1920 में सहयोग आंदोलन शुरू किया था, तो फरवरी 1919। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने डैश अर्थव्यवस्था की वकालत की, स्थानीय, विकेंद्रित, ग्लोबल या केंद्रित। बताएं दोस्तों। महात्मा गांधी ने अर्थव्यवस्था की वकालत की, स्थानीय, केंद्रीकृत, ग्लोबल या विकेंद्रित। विकेंद्रित इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों। महात्मा गांधी ने विकेंद्रित अर्थव्यवस्था की वकालत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महात्मा गांधी के लिए भारतीय मानवता की एकता इसकी आर्थिक स्वतंत्रता और समानता का प्रतीक था। खादी, पहिया, नमक, धागा। बताएं दोस्तों कौन सा? महात्मा गांधी के लिए भारतीय मानवता की एकता इसकी आर्थिक स्वतंत्रता का प्रतीक था। खादी, पहिया, धागा या नमक। बताएं दोस्तों। तो दोस्तों सब सबको पता है कि गांधी जी खुद चरखा चलाते थे, खुद ही खादी पहनते थे और खादी पहनने के लिए लोगों को कहते भी थे कि सब लोग एक समान दिखें। तो दोस्तों ये थे हमारे किस क्वेश्चन। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो like करें, share करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए पढ़ते रहें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Learn With Edu FunDa। मैं हूं कौशल जायसवाल और फिर से लेकर हाजिर हूं दोस्तों UPSSSC pet रिकॉर्डिंग नई क्लास, जिसमें हम डील करेंगे हिस्ट्री के रिलेटेड क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों, टाइम को बिना वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं आज की क्लास। हमारा पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी द्वारा the philosophy of the bomb नामक प्रसिद्ध लेख लिखा गया? यशपाल, भगत सिंह, भगवती चरण बोहरा या फिर सूर्य सेन? बताएं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी द्वारा the philosophy of the bomb मतलब बम बनाने की फिलॉसफी नामक प्रसिद्ध लेख लिखा गया? तो कौन था दोस्तों वो? भगवती चरण बोहरा इसके लेखक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको पता ही है Bhagat Singh H S R A से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ष 1904 में किसने क्रांतिकारियों के गोपनीय और समिति वर्ष 1904 में किसने क्रांतिकारियों के गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किया था? बी डी सावरकर, सचिन सान्याल, रास बिहारी बोस या फिर प्रफुल्ल चाकी? बताएं दोस्तों। तो कौन थे दोस्तों अभिनव भारत के? B D Savarkar, B D Savarkar थे। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, गदर आंदोलन के नेता कौन थे? हरदयाल, मैडम कामा, भगत सिंह या फिर श्यामजी कृष्ण वर्मा? गदर आंदोलन तो सबको पता है दोस्तों, लाला हरदयाल। हरदयाल एक ही मैं दोस्तों गदर पार्टी के या फिर गदर आंदोलन कर लीजिए या फिर गदर पार्टी कर लीजिए, गदर पार्टी या फिर गदर आंदोलन लाला हरदयाल से संबंधित थे। भाकाना जी भी थे और इसका फ्रा-, इस, ये सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में इसका हेड ऑफिस था दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा भगत सिंह, आपको पता बताई गया, मैडम कामा, मैडम भीकाजी कामा, भीकाजी कामा प्रथम महिला क्रांतिकारी थी दोस्तों जो स्वतंत्रता संग्राम के लिए लड़ रही थी और पहली बार इन्होंने ही तिरंगा लहराया था, वो भी विदेश में। नेक्स्ट है, अपराधियों के रूप में नहीं बल्कि राजनीतिक बंदियों के रूप में इलाज की मांग करते हुए किस क्रांतिकारी की जेल में चौंसठ दिन उपवास के बाद मृत्यु हो गई? बताएं दोस्तों, कौन था?
अपराधियों के रूप में नहीं बल्कि राजनीतिक बंदियों के रूप में इलाज की मांग करते हुए किस क्रांतिकारी की जेल में चौसठवें दिन उपवास के बाद मृत्यु हो गई? जतिन दास, पुलिन दास, अनंत गुप्ता या विनय बोस? दोस्तों जतिन दास, जतिन दास जी थे जो इलाज की मांग करते हुए क्रांतिकारी की जेल में चौसठ दिन में भूख हड़ताल पे थे ये और इनकी मृत्यु हो गई। सबसे कम उम्र में इनकी मृत्यु हुई थी दोस्तों। पहले क्रांतिकारी थे जो सबसे कम उम्र में इन्होंने शहीद प्राप्त किया। 1908 में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने मुजफ्फरपुर में किस ब्रिटिश जज पर बम मारा और उसने मारने का प्रयास किया जो पहले कलकत्ता के मुख्य प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट थे? बताएं दोस्तों। 1908 में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी के मुजफ्फरपुर में किस ब्रिटिश जज पर बम मारा एवं उसने मारने का प्रयास किया जो पहले कलकत्ता के मुख्य प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट थे? किंग्सफोर्ड, लॉर्ड कर्जन या फिर कर्जन वाइली या फिर जॉन मार्ले? बताएं दोस्तों कौन था? तो किंग्सफोर्ड था दोस्तों, जो खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने मुजफ्फरपुर में इस जज पर बम मारा था और उसे मारने का प्रयास किया जो पहले कलकत्ता के मुख्य प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट थे, लेकिन ये मारा नहीं दोस्तों और इसकी जगह पे कोई अन्य ब्रिटिश ब्रिटिशर्स मर गए थे, जिसकी वजह से प्रफुल्ल चाकी, खुदीराम बोस तो भाग गए लेकिन प्रफुल्ल चाकी को फांसी हुआ था। नेक्स्ट है, मुक्त भारत समाज की स्थापना किसने की? जी के गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले, वीर सावरकर, गोपाल राजगोपालाचारी या फिर अरुणा आसफ अली? बताएं दोस्तों, मुक्त भारत समाज की स्थापना किसने की? तो दोस्तों वीर सावरकर। अभी इनका और अभिनव भारत और ये मुक्त मुक्त भारत समाज, अभिनव भारत भी इन्होंने ही स्थापना की थी अभिनव भारत की, और मुक्त भारत समाज की स्थापना वीर सावरकर। सी राजगोपालाचारी दोस्तों सबसे पहले ये कहा जाए कि नोबेल पुरस्कार तो सी राजगोपालाचारी और राधाकृष्ण, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण एस राधाकृष्णन को मिला था, सी राजगोपाली को मिल, राजगोपालाचारी को मिला था और सी वी रमन को मिला था उन्नीस सौ इक्यावन। राजगोपालाचारी, सी वी रमन और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तीन लोगों को एक साथ नोबेल पुरस्कार मिले हुए थे। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से मिलान कीजिए। चलिए दोस्तों, राम प्रसाद बिस्मिल लाहौर षड्यंत्र मामला, सूर्यसेन काकोरी षड्यंत्र मामला, अरविंद घोष चटगांव शस्त्रागार छापा या फिर भगत सिंह अलीपुर बम मामला। बताएं दोस्तों। राम प्रसाद बिस्मिल, सूर्य सेन, अरविंद घोष या फिर भगत सिंह। बताएं दोस्तों इसमें से कौन सा सही है।
तो राम प्रसाद बिस्मिल सबको पता है दोस्तों, काकोरी षड्यंत्र मामला किससे संबंधित थे? H S R Hindustan Hindustan Republic Association से ये संबंधित थे। उसके बाद सूर्य सेन, सूर्य सेन किससे संबंधित थे दोस्तों? तो चटगांव शस्त्रागार छापा। एक मिनट, एक मिनट दोस्तों, सूर्य सेन पहला का दूसरा कौन हो जाएगा? राम प्रसाद बिस्मिल, और दूसरा का सूर्य सेन चटगांव शस्त्रागार छापा में हो जाएंगे दोस्तों, थर्ड हो जाएगा, मतलब इसका तीसरा हो जाएगा, ये दूसरा हो जाएगा। अरविंद घोष आपको पता है लाहौर षड्यंत्र मामला, सॉरी अरविंद घोष अलीपुर बम मामला चौथा हो जाएगा। भगत सिंह लाहौर षड्यंत्र मामला ये हो जाएगा पहला। तो दो तीन चार एक, दो तीन चार एक अर्थात ऑप्शन नंबर बी सही है। राम प्रसाद बिस्मिल काकोरी षड्यंत्र मामला, सूर्य सेन चटगांव शस्त्रागार छापा, अरविंद घोष अलीपुर बम मामला और भगत सिंह लाहौर षड्यंत्र मामला। उम्मीद आपको ये आंसर समझ में आया होगा। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, गदर क्रांति आरंभ होने के का सबसे प्रमुख कारण क्या था? प्रथम विश्व युद्ध आरंभ होना, करतार सिंह सराभाई को फांसी देना, कोमागाता मारू घटना या फिर लाला हरदयाल की गिरफ्तारी होना। बताएं दोस्तों, गदर क्रांति आरंभ होने का सबसे प्रमुख कारण क्या था? तो दोस्तों करतार सिंह साराभाई को फांसी देना ये प्रमुख घटना था। और आपको कोमागा कोमागाटारू मारू घटना दोस्तों क्या है? एक जैसे एक जहाज़ था, उस जहाज़ से इंडिया भारतवासी लोग कहाँ जाने वाले थे दोस्तों? जापान जाने वाले थे, लेकिन जापान के लोगों ने वहाँ उतरने नहीं दिया। फिर जब वो जहाज़ वापस इंडिया आए तो ब्रिटिशर्स ने उन पर गोली लगाई थी, बहुत निहत्थे लोग मर गए थे। यही घटना कामागाटारू घटना कहलाती है। चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहाँ शहीद हुए थे? मेरठ, आगरा, कानपुर, इलाहाबाद। दोस्तों पता ही अभी मैंने कि इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में ये शहीद हुए थे। नेक्स्ट है, एक मिनट दोस्तों, चलिए दोस्तों अब ये कर लेते हैं। सलाल बल पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है दोस्तों? बताइए। सलाल बल पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? झेलम, रावी, ब्यास, चेनाब। तो सबको पता है दोस्तों किस नदी पर है? चेनाब नदी पर।
चिनाब नदी पर स्थित है। और चिनाब नदी कहाँ कहाँ बन रहा है दोस्तों ये? जम्मू एंड कश्मीर। राजस्थान में खेतड़ी परियोजना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? जस्ता, तांबा, एल्युमिनियम, इस्पात। तो सबको पता है दोस्तों, तांबा के लिए खेतड़ी, डाबला, सिंघाना, ये सब क्या है? राजस्थान के लिए में प्रसिद्ध है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है असम, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तो असम है दोस्तों। और एक सिंह वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है, एक सिंह वाले गेंडा के लिए प्रसिद्ध है। निम्नलिखित में से कौन सी हिमालय नदी तंत्र की नदियां हैं? गंगा, कावेरी। तो दोस्तों आपको पता है कि गंगा हिमालय से निकलती है, गंगा हिमालय से निकलती है, ब्रह्मपुत्र भी हिमालय से निकलती है, लेकिन गोदावरी कहाँ से निकलती है दोस्तों? त्र्यंबक की पहाड़ी नासिक। और कावेरी भी ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है दोस्तों। तो दूसरा और तीसरा हिमालय तंत्र की नदियां हैं। नेक्स्ट चलते हैं। नागार्जुन बांध सागर किस नदी पर बना है? नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है दोस्तों? तो कृष्णा नदी पर नागार्जुन बांध बना है। नेक्स्ट, माउंट एवरेस्ट पर प्रथम चढ़ा बार चढ़ाई किस वर्ष की गई थी दोस्तों? तो 1953 में, 1953 में की गई थी। भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान का नाम केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य है। दोस्तों जल्दी जल्दी करते हैं। नेक्स्ट है, एक मिनट दोस्तों, भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का स्रोत है दोस्तों दिल्ली राजधारा, चूँकि इस पर ऑलरेडी क्वेश्चन लगा हुआ है दोस्तों, तो दिल्ली राजधारा। खैर आपको क्वेश्चन से मतलब है, सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिए गए दर्रों और उनके स्थानों का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो जोजिला और बुर्जिल, तो दोस्तों ये जम्मू कश्मीर में बिल्कुल सही है।
बारा लापचला और सिपकीला दोस्तों ये उत्तर प्रदेश में नहीं है, सिक्किम में है। ये उत्तर प्रदेश में नहीं है दोस्तों, ये कहाँ है? सिक्किम में है। और थागला, नीति पास और लिपुलेख कहाँ है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश। तो दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश में नहीं है। कहाँ है ये? ये हिमाचल प्रदेश में नहीं है दोस्तों। ये आपका कहाँ है? लद्दाख में है आपका थागला, नीति पास और लिपुलेख। तो ये आप ये भी गलत हो जाए, लद्दाख में ये। ये आपका कहाँ है दोस्तों? सिक्किम या हिमाचल प्रदेश कॉलेज इसको, ये हिमाचल प्रदेश में है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में कुल सिंचाई का 45% और घरेलू पानी का भूजल रिजर्व से आता है। तो दोस्तों 80% ऑलरेडी इस पे लगा हुआ है। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जिसमें करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डील करेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहें। धन्यवाद।